जब इंसान डायलिसिस पे आता है तो उसका इलाज आप कैसे करते हैं?
देखिए, हमारे हॉस्पिटल की बात करें तो हमारे हॉस्पिटल में ऐसे ही पेशेंट हैं सत्तर प्रतिशत जो ऑलरेडी डायलिसिस पे हैं, जो कि एक बहुत ही पेनफुल प्रोसेस है।
जी।
हर दूसरे दिन चार घंटे के लिए मशीन पे इसके साथ साथ बैठ जाओ, मशीन आपका ब्लड पूरा खींचेगी, उसको फिल्टर करके वापस भेजेगी। तो ये सुनने में जितना भयानक लग रहा है, ये इससे भी कई गुना ज़्यादा भयानक होता है, बहुत ही पेनफुल होता है, इसमें बहुत डिस्कम्फर्ट होते हैं। हर दिन किडनी फर्दर फेल होती है, थोड़ी बहुत जो गुंजाइश थी वो भी जाती रहती है।
तो सर आपका जो ये डायलिसिस पर है, ये जो थेरेपी आप देते हैं, ये आप हमारे दर्शकों को बताइए कि आपकी थेरेपी क्या है, कैसे इलाज करते हैं आप डायलिसिस का?
ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसमें you will take about I will take about two minutes to make you understand.
जी।
भगवान ने हमें एक तीसरी किडनी भी दी है, that is called skin. Skin के जो ये पोर्स देखेंगे ये और ये सारे किडनी है।
जी।
आप पसीना लीजिए का सैंपल और आपके पेशाब का सैंपल लीजिए, दोनों लैब में जाएंगे तो दोनों में सेम एक जैसा sodium, potassium, creatinine, sugar, protein सारा कुछ ही मिलेगा, एक ही जितना मिलेगा।
जी। जी।
तो पसीने का जो है और पेशाब है, दोनों सेम चीज़ है लिक्विड वाइज, राइट।
हम्म।
तो हम जो करते हैं अपने हॉस्पिटल में, जब हमारे हॉस्पिटल में डायलिसिस वाले पेशेंट आते हैं, वो डायलिसिस छुटकारा पाना चाहते हैं, तो स्टेप वन, उन्हें हॉट वाटर इमर्शन, गर्म पानी के टब में 40 डिग्री टेम्परेचर में गला तक पानी हो और दो घंटे तक अगर पेशेंट को बिठा दें, it is called natural dialysis.
जी। जी।
यानी कि चार दो घंटे बाद जब पेशेंट बाहर निकलेगा तो उसका बॉडी वेट 500 ग्राम एक किलो कम होगा, एक्सेस फ्लूइड जो डिपॉजिट था वो निकलने लगेगा, उसका ब्लड प्रेशर कम होने लगेगा, उसके जो यूरिन आउटपुट वो बढ़ने लगेगी, उसकी वीकनेस कम होने लगेगी। ये पहले दो घंटे में हम अचीव कर लेते हैं अक्सर।
जी।
और जो पेशेंट हफ्ते में तीन डायलिसिस कर रहा था, जब ये करने लगते हैं तो पंद्रह दिन में एक डायलिसिस ज़रूरत पड़ती है, फिर एक महीने में एक पड़ती है, उसके बाद डायलिसिस ज़रूरत पड़ती ही नहीं है, राइट।
हम्म। जी।
तो hot water immersion plus D I P diet, the kind of diet जो मैंने आपको बताया, तो ये दोनों को हम कंबाइन कर देते हैं।
जी, बिल्कुल।
ये हम पेशेंट को हॉस्पिटल में कराते हैं एक हफ्ता, फिर हम उनको बोलते हैं कि यही चीज़ आप घर पे बंदोबस्त करो एंड डू इट. तीन चार महीने पेशेंट को करना पड़ता है। हमारे अधिकतर पेशेंट ऐसे हैं जो डायलिसिस मुक्त हो गए, ट्रांसप्लांट की ज़रूरत नहीं पड़ी, उनकी दवाइयाँ भी छूट गई, वो पहले की तरह नॉर्मल ज़िंदगी में चले गए।